तो BSc nursing कंप्लीट करने के बाद आप किस तरीके से डॉक्टर बन सकते हैं, सारा प्रोसेस हम आपको बताएंगे। अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो का अंत तक बने रहिए। साथियों, अगर आपको मेडिकल डॉक्टर बनना है देन आपको वही प्रोसेस फॉलो करना होगा जो कि ट्वेल्थ के बाद डॉक्टर बनने का है। मतलब कि ट्वेल्थ के बेस पर आपको अप्लाई करना होगा नीट यूजी एग्ज़ाम के लिए। और ज़रूरी है कि ट्वेल्थ में आपके पास physics, chemistry, biology and English ये विषय हों और ट्वेल्थ में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में कम से कम आपके पचास परसेंट नंबर होने ज़रूरी हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी यानी कि पीसीबी के, ठीक है। अगर आप एक जनरल या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी कैंडिडेट हैं तो, अगर आप एक एससी या फिर एसटी या फिर ओबीसी या फिर पीडब्ल्यूबीडी कैटेगरी कैंडिडेट हैं देन पीसीबी के जो मार्क्स हैं कम से कम चालीस परसेंट हैं, तब भी आप नीट यूजी एग्ज़ाम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये जितनी भी जानकारी हम आपको दे रहे हैं ये ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन ब्राउचर के अकॉर्डिंग है। तो नीट यूजी एग्ज़ाम के लिए अप्लाई करते हैं, क्वालिफाई कर लेते हैं, देन आपको काउंसलिंग के प्रोसेस में पार्टिसिपेट करना होता है, कोर्स आपको चूज करना होता है। अगर आपको एलोपैथिक डॉक्टर बनना है देन आपको एम बी एस, आयुर्वेदिक बनना है तो बी एम एस, अगर आपको यूनानी डॉक्टर बनना है देन आपको बी एम, अगर आपको दांतों का डॉक्टर यानी कि डेंटिस्ट बनना है देन आपको बी डी एस कोर्स के लिए अप्लाई करना होता है। अगर आपको वेटरनरी डॉक्टर बनना है, पशु चिकित्सक बनना है देन आपको B B S C and H ये जो कोर्स होता है इसके लिए अप्लाई करना होता है। तो आपको जिस प्रकार का डॉक्टर बनना होता है उस हिसाब से आपको कोर्स करना होता है। एंड कोर्स कंप्लीट करने के बाद, इंटर्नशिप कंप्लीट करने के बाद आप डॉक्टर बन जाते हैं, मरीजों का इलाज कर सकते हैं और अपने नाम के आगे डॉक्टर लिख सकते हैं। तो आप इस तरीके से मेडिकल डॉक्टर बन सकते हैं। मेडिकल डॉक्टर वे डॉक्टर होते हैं जो कि बीमारियों का इलाज करते हैं, मतलब कि जो पेशेंट आते हैं उनको जो बीमारी है उसका ट्रीटमेंट करते हैं, वो मेडिकल डॉक्टर होते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं कि BSc nursing के बाद आप किस तरीके से हायर स्टडी करके डॉक्टर बन सकते हैं। तो BSc nursing कंप्लीट करने के बाद आप एमएससी nursing कर सकते हैं एंड उसके बाद आप पीएचडी nursing कर सकते हैं। पीएचडी nursing कंप्लीट करने के बाद आप अपने नाम के आगे डॉक्टर लगा सकते हैं और जिस सब्जेक्ट में आप पीएचडी करेंगे उसमें आपको काफ़ी नॉलेज हो जाएगा, मतलब कि आप उस सब्जेक्ट में स्पेशलिस्ट हो जाएंगे। एंड उसके बाद आप जॉब भी कर सकते हैं, उससे संबंधित जो जॉब रहते हैं आप उनके लिए अप्लाई कर सकते हैं, research की फील्ड में भी जा सकते हैं। तो बहुत सारे आपके पास ऑप्शन होंगे पीएचडी nursing कंप्लीट करने के बाद भी। अब आपको देखना है कि हमें मेडिकल डॉक्टर बनना है तो आपको वही प्रोसेस फॉलो करना है जो कि ट्वेल्थ के बाद डॉक्टर बनने का है। नीट और एम बी बी एस जो कोर्स आपको करना है वो आप कर सकते हैं। और अगर आपको केवल नाम के आगे डॉक्टर लगाना देना, आप आगे पढ़ाई करके यानी कि पीएचडी करके अपने नाम के आगे डॉक्टर लगा सकते हैं। उम्मीद करते हैं चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। वीडियो जानकारी आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ऐसा ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। इससे संबंधित कोई क्वेश्चन है तो आप comment सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। धन्यवाद साथियों, जय हिंद, जय भारत।